गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम लोग डिस्कस करेंगे आपके ट्वेल्व बायोलॉजी का पहला अध्याय, जीवों में जनन। ये हमारा पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो में हमने आपको एक से लेकर के तीस प्रश्नों का ऑब्जेक्टिव डिस्कशन कराया था। आज हम लोग इस वीडियो में इकतीस से लेकर के साठ वीडियो का डिस्कशन करेंगे। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक लिंगी है? निम्न में से कौन सा एक लिंगी है? देखिए, एक लिंगी का मतलब होता है कि वैसा पौधा जिसमें केवल और केवल एक लिंग पाया जाता हो। एक लिंग का मतलब है कि या तो नर जननांग पाया जाएगा या फिर इसमें मादा जननांग पाया जाएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पपीता। यानी पपीता एक ऐसा पौधा है जो कि एक लिंगी होता है। यानी पपीता का दो टाइप के पौधे होंगे, एक नर जननांग वाला पौधा होगा और एक मादा जननांग वाला पौधा होगा। आप अपने आसपास में भी जब पपीता का पौधा देखते हैं तो देखते होंगे कि एक पपीता में फल होता है और एक पपीता में फल नहीं होता है। तो जिन पपीता में फल होता है वो मादा जननांग वाला पपीता होता है और जिनमें फल नहीं होता है वो जो है नर जननांग वाला पपीता होता है। तो ध्यान रखिएगा कि एक लिंगी मतलब एक पौधा में एक लिंग पाया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका पपीता, यानी इकतीस का आंसर हो जाएगा सी नंबर, पपीता। चलिए हम लोग नेक्स्ट सवाल देखते हैं बत्तीस नंबर। देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, इसको ध्यान से समझेंगे। कह रहा है कि गैमीटिका, क्वेश्चन कह रहा है गैमीटा निर्माण को कहते हैं, गैमीटा निर्माण को कहते हैं। देखिए गैमीटा निर्माण को हम लोग गैमेटोजेनेसिस कहते हैं। गैमीटा निर्माण को हम लोग क्या बोलते हैं? गैमेटोजेनेसिस बोलते हैं। युग्मक जनन, हिंदी में इसको बोलते हैं युग्मक जनन। देखिए गैमीटा को हिंदी में बोलते हैं युग्मक, गैमीटा को हिंदी में बोलते हैं युग्मक, और निर्माण को अंग्रेजी में बोलते हैं जेनेसिस। तो यानी युग्मक निर्माण, युग्मक निर्माण, तो इसको युग्मक को अंग्रेजी में बोलते हैं गैमेटो और निर्माण को अंग्रेजी में बोलते हैं जेनेसिस। यानी गैमीटा के निर्माण की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? गैमेटोजेनेसिस बोलते हैं। तो बत्तीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो एक नंबर होगा। बत्तीस का सही आंसर हो जाएगा एक नंबर। देखिए होता क्या है कि जैसे खास करके अगर मानव में बात करेंगे तो मानव में दो प्रकार के जननांग पाए जाते हैं, एक नर जननांग होता है और एक मादा जननांग होता है। इसमें जो नर जननांग होता है उससे नर युग्मक का निर्माण होता है और मादा जननांग में जो है ना मादा युग्मक का निर्माण होता है। तो युग्मकों के बनने की प्रक्रिया को ही हम लोग युग्मक जनन कहते हैं, अंग्रेजी में उसको हम लोग गैमेटोजेनेसिस कहते हैं। यानी बत्तीस का सही आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, बत्तीस का आंसर हो जाएगा ए नंबर। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं हम लोग तैंतीस नंबर।
फिर से वही सवाल है कि निम्न में से कौन उभयलिंगी पादप नहीं है। इस बार देखिए यहाँ पर कह रहा नहीं है। अब उभयलिंगी का मतलब होता है कि वैसा पौधा जिसमें दोनों प्रकार के जननांग एक ही पौधा में पाया जाता हो। उभयलिंगी का मतलब होता है कि एक ही पौधा में, एक ही पौधा में दोनों जननांग पाया जाता हो, एक ही पौधा में दोनों जननांग पाया जाता हो, एक ही पौधा में दोनों जननांग पाया जाता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं उभयलिंगी। अब कह रहा उभयलिंगी नहीं है, नहीं है का मतलब कि एक पौधे में केवल एक जननांग पाया जाता हो, इसका मतलब ये हो गया एक लिंगी। <clears throat> इसका मतलब ये हो गया हमारा एक लिंगी। तो एक लिंगी पौधा आपको तीस नंबर सवाल में भी मैंने बताया, आंसर हो जाएगा पपीता, यानी तैतीस का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका सही है। तो तैतीस का क्या हो गया ए नंबर। क्वेश्चन क्या कह रहा था, निम्न में से कौन उभयलिंगी पादप नहीं है, अर्थात एक लिंगी पादप है, तो एक लिंगी पादप यहाँ पर कौन सा है जी, पपीता। तो इकतीस का सॉरी तैतीस का ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। देखिए चौंतीस हमारा सवाल है, इसको ध्यान से देखेंगे। सवाल कह रहा है कि निषेचन क्या है। देखिए निषेचन क्या है, निषेचन का मतलब होता है कि जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिलते हैं, जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिलते हैं तो इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं निषेचन। तो यहाँ पर देखिए अंडा एक मादा युग्मक है, ध्यान दीजिए अंडा क्या है, मादा युग्मक है, और यहाँ पर नर न्यूक्लियस जो लिखा हुआ है ये हमारा क्या है, नर युग्मक है, ये हमारा क्या है, नर युग्मक है। संयोजन का मतलब होता है आपस में मिलना, संयोजन का मतलब होता है आपस में मिलना। तो इसका मतलब क्या हो गया कि मादा युग्मक और नर युग्मक जब आपस में मिल रहा है तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलेंगे, निषेचन। आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी चौंतीस का आंसर हो जाएगा हमारा क्या, ए नंबर। याद रखिएगा चौंतीस का हो जाएगा ए नंबर। यानी निषेचन क्या है, तो निषेचन है अंडा तथा नर न्यूक्लियस का संयोजन, अंडा तथा नर न्यूक्लियस का संयोजन, याद रखिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट सवाल देखते हैं पैंतीस नंबर। आ, हमारा सवाल है कि <clears throat> भ्रूणपोष में कितने क्रोमोसोम पाए जाते हैं। भ्रूणपोष में देखिए भ्रूणपोष होता क्या है, बीजांड के अंदर वाले भाग को हम लोग भ्रूणपोष कहते हैं। अब बहुत सारे बच्चों को ये भी समझ में नहीं आएगा कि बीजांड किधर है। बीज के बीज के अंदर वाले या बीज का निर्माण जिससे होता है ना, उसको बीजांड कहते हैं। मतलब एक पौधे का जो मादा जननांग होता है उसका सबसे जो निचला भाग होता है उसको बोलते हैं अंडाशय। उस अंडाशय के भीतर की संरचना को बोलते हैं बीजांड, और उस बीजांड के अंदर एक अंडाकार संरचना पाई जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं भ्रूणपोष। तो यहाँ पर ये जो पिक्चर बना हुआ ये भ्रूणपोष है। इस भ्रूणपोष के अंदर में पाया जाता है मादा युग्मक, वो भी दो की संख्या में। पहले मादा युग्मक को हम लोग बोलते हैं अंड कोशिका, और जो बीच वाला होता है इसको हम लोग बोलते हैं द्वितीयक केंद्रक। क्या बोलते हैं? द्वितीयक केंद्रक। तो याद रखिएगा यहाँ पर अंड कोशिका के पास एक एन होता है और द्वितीयक केंद्रक के पास होता है टू एन, और ये दोनों मिलाकर के चूंकि क्रोम भ्रूणपोष है तो भ्रूणपोष में क्रोमोसोम की संख्या हो जाएगी कितनी? थ्री एन, यानी एन एक यहाँ और टू एन यहाँ, दोनों मिलाकर हो जाएगा थ्री एन। यहाँ पर होना चाहिए क्रोमोसोम, क्रोमोसोम, तो क्रोमोसोम की संख्या हो जाती है थ्री एन, यानी थ्री एन भी बोलिए या फिर इसको हम लोग त्रिगुणित भी बोलते हैं, त्रिगुणित, इसको हम लोग बोलते हैं त्रिगुणित, समझे? त्रिगुणित का मतलब तीन गुना, यानी यहाँ पर क्रोमोसोम की संख्या कितनी हो जाती है? तीन गुना। याद रखिएगा यहाँ पर क्रोमोसोम की संख्या हो जाएगी तीन गुना। तो क्वेश्चन क्या है कि भ्रूणपोष में कितने क्रोमोसोम होते हैं? तो याद रखिएगा थ्री एन, आंसर हो जाएगा थ्री एन। चलिए छत्तीस नंबर सवाल हम लोग देखते हैं, और इसका सवाल है हमारा कि अंड परजक प्राणी है। देखिए अंड परजक का मतलब होता है कि इस दुनिया में जितने भी जीव है ना, वो सभी के सभी जीव दो प्रकार के होते हैं। या तो ये सजीव परजक हो सकते हैं, याद रखिएगा सजीव परजक, या फिर ये हो सकते हैं अंड परजक, या तो सजीव परजक और या हो सकते हैं अंड परजक। सजीव परजक का मतलब होता है कि जो जीव आ, बच्चे को जन्म देता हो, जो जीव बच्चों को जन्म देता हो, यानी जन्म देने वाला जो जीव है उसको हम लोग बोलते हैं सजीव परजक। और कुछ जीव में क्या होता है कि अंडा देता है और उस अंडा के फूटने से बच्चे पैदा होते हैं, उस अंडा के फूटने से बच्चा पैदा होता है, उसे बोलते हैं अंड परजक। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, मानव जो है ना वो सजीव परजक है। मानव क्या है? सजीव परजक है। क्यों? क्योंकि ये सीधे बच्चों को जन्म देता है। और इसी में अगर हम बात करेंगे इस ऑप्शन के अनुसार मुर्गी, तो मुर्गी क्या करती है? अंडा देती है। मुर्गी क्या करती है? अंडा देती है, और उस अंडा के फूटने से नए बच्चों की उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पर अंड प्रजनक कौन सा होगा? आंसर हो जाएगा आपका, सॉरी, अंड प्रजनक इसमें से कौन है? क्योंकि मुर्गी भी अंडा देता है, सांप भी अंडा देता है और मगरमच्छ भी अंडा देता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा अंड परजक का मतलब होता है वैसा जीव जो अंडा देता हो उसे हम लोग बोलते हैं अंड परजक। तो यहाँ पर अंडा देने वाला जीव कौन है? मुर्गी भी है, सांप भी है और मगरमच्छ भी है।
मगरमच्छ को लेकर के बहुत सारे लोगों को आश्चर्य लगेगा, इसके लिए गूगल कर लीजिएगा। मुर्गी भी अंडा देता है, सांप भी अंडा देता है और मगरमच्छ भी अंडा देता है। इसका मतलब हो गया कि अंड परजक जो प्राणी है इसमें से सभी है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा डी, इसमें से सभी। चलिए हमारा जो अगला सवाल है यह है थर्टी सेवन नंबर। क्वेश्चन कह रहा है कि शुक्राणु जनन का नियंत्रण किसके द्वारा होता है। देखिए शुक्राणु जनन, शुक्राणु जनन का मतलब होता है कि स्पर्म का बनना, स्पर्म का बनना। आपको पता है ना कि मनुष्य में क्या होता है कि जो मेल होते हैं उससे स्पर्म बनता है, तो उसका स्पर्म बनने की जो क्रिया होती है इसको नियंत्रण किसके द्वारा होता है। इसको नियंत्रण करने के लिए हमें हार्मोन की आवश्यकता होती है और इस हार्मोन्स का नाम होता है एल एच हार्मोन्स। याद रखिएगा, शुक्राणु जनन की प्रक्रिया को नियंत्रित करने वाला जो हार्मोन्स होता है उस हार्मोन्स को बोलते हैं एल एच। एल एच का मतलब होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स। याद रखिएगा, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स आप लिख लीजिए, क्योंकि एल एच का फुल फॉर्म भी कभी-कभी पूछा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स। ये एक प्रकार का हमारे शरीर में से निकलने वाला हार्मोन्स है और इसी हार्मोन्स के प्रभाव के कारण जो है ना स्पर्म बनने की प्रक्रिया हमारे शरीर के अंदर शुरू होती है। जब कोई व्यक्ति <clears throat> तेरह से चौदह वर्ष से लेकर जीवन भर उसके टेस्टिस से स्पर्म बनता है, तो इस स्पर्म के बनने की प्रक्रिया को नियंत्रित करने वाला जो कारक होता है उसे हम लोग बोलते हैं एल एच। एल एच का मतलब हो गया ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स। ये एक प्रकार का हार्मोन्स है जिसके द्वारा हमारे शरीर में क्या होता है, शुक्राणु जनन की प्रक्रिया को नियंत्रित किया जाता है। चलिए इसको आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट हमारा है अड़तीस नंबर सवाल। देखिए कह रहा कि जब संतति की उत्पत्ति एकल जनन के द्वारा होता है। देखिए मैं आपको सुबह सुबह क्लास में भी बताया था कि एकल जनन मतलब क्या होता है, सिंगल पेरेंट्स, मतलब एक जनकीय जीव, एक जनकीय जीव। मैं सुबह भी आपको बताया था कि एक जनकीय जीव के द्वारा उत्पन्न होती है तो प्रजनन की इस विधि को मैंने आपको बताया था कि अलैंगिक प्रजनन बोलेंगे, यानी अंग्रेजी में बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। मैंने सुबह भी आपको बताया था कि जब किसी जीव की उत्पत्ति केवल और केवल एक जनक के माध्यम से होती है तो प्रजनन की इस विधि को हम लोग बोलते हैं अलैंगिक प्रजनन, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। यानी आपका अड़तीस का आंसर हो जाएगा आपका A number, sorry B number, अड़तीस का हो जाएगा आपका आंसर नंबर बी।
नेक्स्ट सवाल हम लोग देखते हैं। सवाल है कि पुनर्उद्भवन की क्रिया, पुनर्उद्भवन, यहाँ स्पेलिंग थोड़ा सा गलत हो सकता है, पुनर्उद्भवन अंग्रेजी में इसको बोलते हैं रीजनरेशन, रीजनरेशन यानी पुनर्उद्भवन। देखिए नाम से ही पता चल रहा है, री माने पुनः और जनरेशन का मतलब कि नई पीढ़ी को उत्पन्न करना। तो रीजनरेशन की जो प्रक्रिया होती है ये किसमें होती है, ये हमारा आंसर है। <clears throat> थोड़ा चलिए, क्वेश्चन था कि पुनर्उद्भवन यानी रीजनरेशन की जो प्रक्रिया होती है आ, ये किसमें होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका स्पंज में। स्पंज का क्या, रीजनरेशन का मतलब होता है कि जब किसी जीव को हम कई छोटे छोटे टुकड़ों में काट देते हैं और प्रत्येक टुकड़े से नए जीव की उत्पत्ति हो जाती है, तो प्रजनन की इस विधि को और लैंगिक प्रजनन की इस विधि को हम लोग पुनर्उद्भवन कहते हैं, जो कि मैं आपको कल क्लास में डिस्कशन कराऊँगा अभी। ये अलैंगिक प्रजनन का हमारा पांचवा भाग है रीजनरेशन। तो रीजनरेशन में होता है कि जब किसी जीव को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देते हैं और प्रत्येक टुकड़ा से जब नए जीव की उत्पत्ति हो जाती है तो प्रजनन की इस विधि को हम लोग बोलते हैं पुनर्उद्भवन, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं रीजनरेशन। तो इसमें ध्यान रखिएगा कि रीजनरेशन की जो प्रक्रिया होती है वो स्पंज में होती है। किसमें होती है? स्पंज में होती है। यानी इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा उनचालीस का ए नंबर, याद रखिएगा चालीस का जो सही नंबर होगा ए नंबर होगा। चालीस नंबर सवाल देखिए, कहता मक्का के अर्धसूत्रण में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है। ये सब चीज आपको याद रखना। और मैं आपको क्लास में जो है ना लगभग मैं बीस पच्चीस जीवों का आपको जब थ्योरी बता रहे थे उसमें अलग अलग जीवों में कितने क्रोमोसोम की संख्या पाई जाती है मैंने उसका लिस्ट दिया है। उस लिस्ट को आप याद रखिएगा, आपके ट्वेल्व के एग्जाम में भी ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं और जब आप नीट का भी एग्जाम देने जाएँगे तो बहुत सारे जीवों का जो क्रोमोसोम कितना कितना पाया जाता है वो पूछा जाता है। तो यहाँ पर पूछ रहा है किसका, मक्का। तो मक्का में गुणसूत्र की संख्या आपकी होती है बीस, याद रखिएगा मक्का में गुणसूत्र की संख्या होती है बीस। और आगे शायद मक्खी भी है जिसमें बारह होता है, मनुष्य में आपको छियालीस होता है। तो बहुत सारे लिस्ट आपको याद करके रखना जिसमें गुणसूत्र की संख्या कितनी कितनी होती है। तो आपको याद रखना है मक्का में गुणसूत्र की संख्या कितनी हो जाएगी जी, बीस हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए <clears throat> नेक्स्ट सवाल हम देखते हैं। कहता आलू के कायिक संचरण के द्वारा, यानी आलू में जो वेजिटेटिव REPRODUCTION होता है, आलू में क्या हो रहा है कि वेजिटेटिव REPRODUCTION हो रहा है, किसके द्वारा होता है? तो आलू में जो वेजिटेटिव REPRODUCTION होता है, याद रखिएगा ये होता है हमारा जड़ के द्वारा। किसके द्वारा होता है? जड़ के द्वारा, रूट के द्वारा होता है। याद रखिएगा आलू में जो हमारा वृद्धि प्रजनन हो रहा है ये किसके द्वारा हो रहा है जी? रूट के द्वारा हो रहा है, जड़ के द्वारा हो रहा है। <clears throat> चलिए हमारा आंसर क्या हो गया कि आलू में कायिक संचरण किसके द्वारा होगा? आंसर हो जाएगा जड़ के द्वारा होता है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, अब बयालीस नंबर है। देखिए सवाल कह रहा है कि एक ही फल के भीतर परागकोश से परागकण का वर्तिकाग्र तक पहुंचना, एक ही फल के अंदर, मतलब एक ही पुष्प में, एक ही पुष्प में मान लीजिए कि यहाँ पर मैं आपको एक चित्र बता दे रहा हूं कि मान लीजिए ये आपका मादा जननांग और मादा जननांग का ये वाला आपका भाग है वर्तिकाग्र, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? वर्तिकाग्र। और इसी वर्तिकाग्र से क्या है कि एक परागकोश निकल रहा है और ये परागकोश के फटने से यहाँ से परागकण निकल रहा है और यह परागकण क्या कर रहा है, इसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर रहा है, इसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर रहा है। ये आपका क्या है? परागकण है, याद रखिएगा परागकण है। और ये आपका क्या है? परागकोश है। क्या है? परागकोश है। तो क्वेश्चन को थोड़ा सा अच्छे से समझिए, क्या कर रहा है कि एक ही फल के भीतर, चूंकि यहाँ पर हमने क्या किया, एक ही फल है, चूंकि ये फल हमारा क्या होगा, द्विलिंगी पौधा होगा। इसमें क्या है कि आपका ये दिख रहा है कि मादा जननांग भी इसमें है और इसी में आपका नर जननांग भी है, इसी में आपका क्या है, नर जननांग भी, यानी एक ही पौधे में आपका मादा जननांग भी है और एक ही पौधे में आपका नर जननांग भी है। अब क्या है कि इस, इसी पौधे के परागकोश से परागकण निकलती है और इसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर जाती है। तो जब एक ही पौधे के या एक ही पुष्प के परागकोश से निकलने वाला परागकण जब उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरे तो परागण की इस क्रिया को हम लोग बोलते हैं स्वपरागण। याद रखिएगा, परागण की इस क्रिया को हम लोग बोलेंगे स्वपरागण। परागण की इस क्रिया को हम लोग क्या बोलेंगे? स्वपरागण। यानी आपका जो है इसका आंसर हो जाएगा बयालीस का आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी स्वपरागण। चलिए हमारा जो नेक्स्ट सवाल है उसको देखते हैं। करा मानव मादा में, मानव का जो मादा है, सॉरी मानव मादा, हम आपको बोले कि जब भी बायोलॉजी में मानव बोले तो मैं आपको क्लास में भी बताया था कि मानव का मतलब होता है नर और मादा दोनों। मानव जब भी बोले तो समझ जाइएगा कि इसमें नर और मादा दोनों का बोल रहा है। ऐसा नहीं कि लड़का लोग को समझना है कि मानव मतलब लड़का होता है या फिर लड़की समझेंगे कि मानव मतलब लड़की होता है, ऐसा नहीं। जब भी बायोलॉजी में मानव कहा जाए तो मानव का मतलब होता है नर और मादा दोनों, नर और मादा दोनों। तो क्या कह रहा है कि मानव मादा में।
अंडे का निषेचन कहाँ होता है? मानव मादा में, यानी जो महिला का जो जननांग है उसमें अंड का निषेचन कहाँ होता है? तो याद रखिएगा उसमें अंड का निषेचन होता है आपका फिलोपियन ट्यूब में। कहाँ होता है? फिलोपियन ट्यूब में। कहाँ पे? जैसे मान लो यहाँ पर एक नली होती है, यहाँ पर आपको एक नली होती है और यहाँ पर जो है ना पहले से ओभा जमा रहता है, यहाँ भी ओभा जमा रहता है, दोनों में से किसी एक साइड एक महीना में ओभा जमा रहेगा। इसी स्थान को हम लोग बोलते हैं फिलोपियन ट्यूब। तो याद रखिएगा, इसको ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि महिलाओं में ओभा जो है ना वो प्रत्येक महीना कहाँ जमा रहता है? फिलोपियन ट्यूब में। अगर महिला कॉपुलेशन की क्रिया करती है, मैथुन की क्रिया करती है और उसके जननांग में यानी यूटेरस में स्पर्म रिलीज होता है, तो ये स्पर्म जो है ना पूंछ की सहायता से दौड़ लगाना शुरू करेगा और इसको फाइनली जो है ना फिलोपियन ट्यूब में पहुंचना पड़ता है और फिलोपियन ट्यूब में पहुंच करके ओभा और स्पर्म दोनों आपस में मिल जाते हैं, ओभा और स्पर्म दोनों आपस में मिल जाते हैं। तो क्वेश्चन हमारा यहाँ पर क्या कह रहा था कि मानव मादा में, मानव मानव मादा का मतलब स्त्री, स्त्री में अंडे का निषेचन कहाँ होता है? मतलब अंडा जो है स्पर्म के साथ कहाँ मिलता है? यानी महिलाओं में जो अंडा है वो, वो स्पर्म के साथ किस स्थान पे मिलता है? तो उस स्थान का नाम होता है आपका फेलोपियन ट्यूब, हिंदी में बोलते हैं फेलोपियन नलिका। यानी 44 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए 45 क्वेश्चन देख रहे हैं। हमारा सवाल है कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा नर युग्मक एवं मादा युग्मक बनते हैं, एकदम इजी है, जिसके द्वारा नर युग्मक और मादा युग्मक बनते हैं। तो जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में बनता है, बनना का मतलब निर्माण होना, इस प्रक्रिया को हम लोग बोलेंगे युग्मक जनन। अंग्रेजी में इसको बोलते हैं गैमेटोजेनेसिस। क्या बोलते हैं? गैमेटोजेनेसिस। यानी नर युग्मक का मतलब क्या हो गया जी? स्पर्म का बनना, और मादा युग्मक का मतलब हो गया ओभा का बनना। तो स्पर्म और ओभा जब दोनों के बनने की प्रक्रिया को, यानी नर युग्मक और मादा युग्मक के बनने की प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं युग्मक जनन। युग्मक का मतलब स्पर्म और ओभा, और जनन का मतलब बनना। तो नर युग्मक और मादा युग्मक के बनने की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलेंगे? युग्मक जनन। यानी 45 का आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। चलिए नेक्स्ट सवाल हमारा है 46। देखिए सवाल है कि जीव या पौधे जिसके शरीर में नर तथा मादा दोनों प्रकार के जननांग पाए जाते हैं। मैं आपको सबसे पहला सवाल आज यहीं से शुरू किया था कि अगर किसी जीव में नर और मादा दोनों जननांग पाए जाते हैं तो इस प्रकार के जीव को हम लोग उभयलिंगी बोलेंगे। इजी है। जैसे इसका एग्जाम्पल मैंने आपको केचुआ बताया होगा, जोक बताया होगा, जिसमें कि एक ही जीव में नर और मादा दोनों जननांग पाए जाते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं उभयलिंगी। यानी जब एक ही जीव में नर और मादा दोनों जननांग पाए जाते हैं तो इसे हम लोग बोलेंगे उभयलिंगी। क्या बोलेंगे? उभयलिंगी। चलिए हमारा सैतालीस नंबर सवाल है कि मानव नर में शुक्राणु का भंडारण, शुक्राणु का मतलब होता है स्पर्म, स्पर्म कहाँ पर जो है ना स्टोरेज रहता है? जैसे आपके बॉडी में स्पर्म कहाँ पर स्टोरेज रहता है, यानी कोई भी लड़का है उसके या फिर कोई पुरुष है उसके शरीर में स्पर्म यानी शुक्राणु कहाँ पर स्टोरेज रहता है, तो वो स्टोरेज रहता है एपिडिडाइमिस में। वो कहाँ स्टोरेज रहता है? एपिडिडाइमिस। हमारे स्क्रोटम के भीतर में दो गो इस प्रकार की अंडाकार संरचना होती है, समझे? और इस अंडाकार संरचना के सतह पर बहुत सारी छोटी छोटी नलिकाएं चिपकी रहती है, जिसे हम लोग शुक्र जनन नलिका कहते हैं। इसी नली के जो संयुक्त रूप से मिलता है उसको हम लोग बोलते हैं एपिडिडाइमिस। तो याद रखिएगा कि मनुष्य में शुक्राणु का भंडारण, स्पर्म का स्टोरेज कहाँ रहता है? याद रखिएगा एपिडिडाइमिस में, यानी आपका सैतालीस का आंसर हो जाएगा सी नंबर, सैतालीस का सही आंसर हो जाएगा सी नंबर। चलिए अड़तालीस नंबर आंसर देखते हैं। पहले हम लोग क्वेश्चन को देख रहे हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इसमें से किस समुदाय के पौधों में निषेचन के लिए जल माध्यम आवश्यक है? जल माध्यम। अब जल माध्यम कहने का मतलब हुआ कि वैसा पौधा जो जल में पाया जाता हो, तो इसमें से क्या है कि शैवाल आपको पता है ये जल में पाया जाता है, ब्रायोफाइटा भी जल में पाया जाता है, टेरिडोफाइटा भी जल में पाया जाता है। इसका मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी आपका 48 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा डी नंबर। 48 का सही आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। क्या क्वेश्चन था कि किस समुदाय के पौधों में निषेचन के लिए जल माध्यम होता है? निषेचन का मतलब क्या कि एक पौधा का नर युग्मक पानी में बहता हुआ किसी दूसरे पौधे के वर्तिकाग्र तक पहुंच जाता हो पानी के माध्यम से, तो जो जल में जीव रहेगा उसी में ना जल का माध्यम होगा। इसमें ये शैवाल भी जल में रहता है, ब्रायोफाइटा भी जल में रहता है और टेरिडोफाइटा भी जल में रहता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा 48 का आंसर हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट सवाल हमारा है उनचास नंबर। देखिए करा कि किसमें जनन कोशिकाएं दो भागों में विभक्त होकर के नए जीव को उत्पन्न करती है। अब देखिए जनन कोशिकाएं दो भागों में, मैंने आपको सुबह सुबह ही बताया था कि जो अलैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया होती है वो खास करके निम्न वर्गीय जीवों में होती है। तो निम्न वर्गीय जीव में खास करके जो विभाजन की प्रक्रिया होती है किसमें किसमें होता है? मोनेरा में, प्रोटिस्टा में, फंगी में, उसके बाद कुछ शैवाल में या फिर कवक में होता है। तो यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन है आपको? मोनेरा भी ऑप्शन में है और प्रोटिस्टा भी ऑप्शन में है। इसका मतलब ए और बी ये दोनों सही हो जाएगा, यानी आपका जो है उनचास का सही आंसर हो जाएगा सी नंबर।
मोनेरा में भी आपको दो भागों में विभक्त होकर के नए जीव को उत्पन्न करता है और प्रोटिस्टा में भी दो भाग में विभक्त होकर के नए जीव की उत्पत्ति किया जाता है। तो उनचास का हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए पचास नंबर सवाल देख रहे हैं, करा युग्मकों में गुणसूत्र का सेट होता है। देखिए युग्मकों में गुणसूत्र का सेट होता है। युग्मक, अगर हम युग्मक की बात करें, ध्यान से देखिएगा, अगर हम युग्मक की बात करें तो युग्मक का मतलब होता है या तो नर युग्मक, या तो नर युग्मक या फिर मादा युग्मक, ये दोनों में से कोई एक। अब इसी में अगर युग्मकों लिखा रहता तो इसका मतलब होता है कि नर और मादा दोनों। सिर्फ और सिर्फ अगर युग्मक बोला तो इसका मतलब है या तो नर युग्मक या फिर मादा युग्मक। आपको पहले भी मैंने बताया कि अगर नर युग्मक की बात करें तो इसमें भी गुणसूत्र का सेट एन होगा और मादा युग्मक में भी गुणसूत्र का सेट एन होगा। अगर ये दोनों मिल गया और ये दोनों मिल करके जायगोट बना लिया तो फिर इसमें गुणसूत्र का सेट हो जाएगा आपका टू एन। तो यहाँ पर सिर्फ युग्मक कह रहा है इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा एन। ये डी गलत लिखा हुआ, आप अपने मटेरियल में सही कर लीजिए। यानी आपका पचास का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। लेकिन इसमें आपको डी जो लिखा हुआ है ना इसको काट देना, सिर्फ आंसर हो जाएगा एन, यानी अगुणित एन बोलिए या फिर इसको आप हिंदी में स्पष्ट रूप से अगुणित भी लिख सकते हैं, यानी युग्मक में गुणसूत्र का सेट हो जाएगा एन। पचास का सही आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। नेक्स्ट सवाल हमारा है फिफ्टी वन। देखिए यहाँ पे सवाल ये है कि अलैंगिक जनन में जीवधारियों की उत्पत्ति कितने जनक भाग लेते हैं। आपको पता ही है कि अलैंगिक जो होता है वह एक जनकीय होता है। अलैंगिक प्रजनन क्या होता है जी? एक जनकीय होता है। मैं सुबह सुबह भी क्लास में इसके लिए डिस्कशन किया हूँ कि अलैंगिक जनन की जब विशेषता मैं आपको बता रहा था उसमें मैंने आपको बताया कि अलैंगिक प्रजनन की जो प्रक्रिया होती है वो एक जनकीय होता है। इसमें सिंगल पेरेंट्स होते हैं। इसमें क्या होते हैं? सिंगल पेरेंट्स होते हैं। यानी सीधे सीधी आपका इक्यावन का आंसर हो जाएगा ए नंबर। और लैंगिक जनन में जीवधारियों की उत्पत्ति कितने जनकों द्वारा होती है? एक जनक के द्वारा होती है। और इसमें हमेशा याद रखिएगा समसूत्री विभाजन की प्रक्रिया संपन्न होती है। इसमें कैसा होता है जी? समसूत्री विभाजन की प्रक्रिया संपन्न होती है। इसके द्वारा उत्पन्न जीव आकार में, संरचना में या फिर अनुवांशिक दृष्टिकोण से हूबहू अपने जनक के समान होते हैं, जिसके कारण इसको हम लोग कोलोन भी कहते हैं, जिसके कारण हम लोग इसको क्या बोलते हैं? कोलोन भी कहते हैं। यानी 51 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 52 सवाल देखते हैं।
सवाल है, माता द्वारा दिए गए युग्मक, माता द्वारा दिए गए युग्मक और पिता द्वारा दिए गए युग्मक जब आपस में मिलता है, जैसे मनुष्य की हम बात कर लें कि अगर माता द्वारा जो युग्मक दिया गया उसको बोलेंगे ओभा, और जो पिता द्वारा युग्मक दिया जाएगा उसको बोलेंगे स्पर्म। और जब ओभा और स्पर्म जब आपस में मिलेगा ना, तो इस मिलने की प्रक्रिया के बाद, इस इस मिलने की प्रक्रिया को तो हम लोग फर्टिलाइजेशन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? फर्टिलाइजेशन। लेकिन इस फर्टिलाइजेशन के परिणाम स्वरूप ये दोनों आपस में मिल करके बना लेंगे जायगोट, दोनों आपस में मिलकर बना लेंगे जायगोट। इस जायगोट को हिंदी में बोलते हैं युग्मनज। क्या बोलते हैं? युग्मनज। इस जायगोट को हिंदी में बोलते हैं युग्मनज। तो यहाँ पर क्या सवाल है कि माता द्वारा दिए गए युग्मक यानी ओभा और पिता द्वारा दिए गए युग्मक यानी स्पर्म, ये दोनों के मिलने की क्रिया को तो फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ये बात आपको पता ही होगा। लेकिन इन दोनों के मिलने के बाद जो बनता है उसको बोलते हैं जायगोट। उसको क्या बोलते हैं? जायगोट। और जायगोट को हिंदी में बोलते हैं युग्मनज। यानी आपका 52 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, युग्मनज। इसी को अंग्रेजी में बोलते हैं जायगोट। अंग्रेजी में इसको बोलते हैं जायगोट। यानी जायगोट का मतलब होता है स्पर्म और ओभा के मिलने से जो बनता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? जायगोट बोलते हैं। हमारा अगला जो सवाल है उसको हम लोग देखते हैं 53। चलिए हमारा जो नेक्स्ट सवाल है उसको हम लोग देखते हैं 53। चलिए हमारा जो नेक्स्ट सवाल है ये ये है कि जम्यूल्स बनते हैं, जम्यूल्स बनते हैं तो जम्यूल्स बनते हैं आपके हाइड्रा में। याद रखिएगा जम्यूल्स कहाँ बनते हैं? जम्यूल्स बनते हैं आपके हाइड्रा में। ये भी जो है आपका अलैंगिक प्रजनन की एक प्रक्रिया है। यानी जम्यूल्स किसमें बनते हैं? आंसर हो जाएगा आपका हाइड्रा। यानी फिफ्टी थ्री का ऑप्शन नंबर बी। फिफ्टी फोर देखते हैं, कहता है प्लाज्मोटोमी किसमें पाया जाता है? प्लाज्मोटोमी जो है ये आपका पाया जाता है ओपेलिना में। किसमें पाया जाता है? ओपेलिना में। याद रखिएगा प्लाज्मोटोमी किसमें पाया जाता है? ओपेलिना में। ये भी एक प्रजनन की विधि है और यह प्रजनन की विधि को हम जो ये ये क्या है? प्रजनन की विधि है और ये किसमें पाई जाती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या? ओपेलिना में। चलिए नेक्स्ट सवाल हमारा है फिफ्टी फाइव। सवाल है कि निम्न में से कौन सा जीव सजीव परजक है? निम्न में से कौन सा जीव सजीव परजक है? मैंने आपको पूर्व में भी बताया है कि सजीव परजक जब भी बोले तो दिमाग में ये रखना है कि बच्चों को जन्म देने वाला, यानी बच्चों को ये जन्म देता है, बच्चों को ये क्या करता है, जन्म देता है। तो बच्चों को इसमें से जन्म कौन देता है? इसमें से संभवतः जो है सजीव परजक मेरे हिसाब से मक्खी होगा, यानी पचपन का आपको आंसर हो जाएगा सी नंबर, पचपन का इसका सही आंसर हो जाएगा आपका। <clears throat> सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सा सजीव परजक है? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बिच्छू। याद रखिएगा, इसमें जो सही आंसर है वो याद रखिएगा हमारा हो जाएगा बिच्छू। यानी बिच्छू एक ऐसा जीव है जो क्या करता है, बच्चों को जन्म देता है। और बाकी बात कॉकरोच हो गया, मक्खी हो गया या फिर तितली हो गया, ये तीनों को तीनों क्या है, अंड परजक है। ये अंडे के द्वारा इससे बच्चों की उत्पत्ति होती है, अंड परजक हो गया। और इसमें जो आपका बिच्छू है ये हमारा क्या हो गया जी, ये हमारा हो गया सजीव परजक, ये हमारा हो गया सजीव परजक। तो यानी यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा पचपन का बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं छप्पन नंबर, उच्च श्रेणी के पौधों में निषेचन होता है। देखिए दो टाइप्स के पौधे होते हैं, एक होता है निम्न वर्गीय पौधे और एक होता है उच्च श्रेणी के पौधे। तो जो उच्च श्रेणी के पौधे होते हैं ध्यान रखिएगा उसमें आपका बीज बनता है, उसमें क्या बनता है, बीज बनता है, सीड बनता है। और ये बीज बनने की जो प्रक्रिया होती है ना, ये भ्रूणपोष के अंदर होती है, भ्रूणपोष के अंदर होती है। जब भी हम बोले भ्रूणपोष के अंदर, अंदर का मतलब हो गया आंतरिक भाग, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर, आंतरिक निषेचन होता है। यानी निषेचन भी दो प्रकार के होते हैं, एक आंतरिक निषेचन होता है और एक बाह्य निषेचन होता है। जैसे मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है, मतलब स्पर्म और ओवा जो है फीमेल जननांग में या फीमेल सेक्स ऑर्गन्स में दोनों मिलता है। लेकिन मछली सबका अगर बात करेंगे तो जो मेल मछली होता है वो अपना स्पर्म स्वतंत्र रूप से पानी में छोड़ देता है और फीमेल मछली अपना ओवा जो है स्वतंत्र रूप से पानी में छोड़ देती है। इन केस दोनों जब आपस में मिलते हैं तो पानी में ही क्या होता है कि दोनों आपस में मिलकर जायगोट बना लेते हैं, लार्वा बना लेते हैं और उस लार्वा के फूटने से नई मछली की उत्पत्ति होती है। तो प्रजनन की इस विधि को हम लोग बोलते हैं बाह्य निषेचन। लेकिन जब स्पर्म और ओवा, नर युग्मक और मादा युग्मक शरीर के अंदर क्या हो, निषेचित होता हो, तो इस पर इस निषेचन की क्रिया को हम लोग बोलते हैं आंतरिक निषेचन। यहाँ पर क्वेश्चन था उच्च श्रेणी के पौधे, तो याद रखिएगा उच्च श्रेणी के पौधों में बीज बनता है और ये बीज कहाँ बनता है, भ्रूणपोष के अंदर। इसका मतलब है कि इसमें नर युग्मक और मादा युग्मक जो है भ्रूणपोष के अंदर मिलता है। और जब निषेचन की क्रिया जीव के शरीर के अंदर होता हो तो इस निषेचन की प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं आंतरिक निषेचन। इसीलिए हमारा फिफ्टी सिक्स छप्पन नंबर का आंसर हो जाएगा आंतरिक निषेचन, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट सवाल हम लोग देखते हैं।
फिफ्टी सेवन नंबर कह रहा है कि पिस्टिया में कायिक प्रबंधन, पिस्टिया में कायिक प्रबंधन किसके द्वारा होता है? पिस्टिया एक प्रकार के पौधों का नाम है, इसमें कह रहा है कायिक प्रबंधन यानी वेजिटेटिव REPRODUCTION, वेजिटेटिव REPRODUCTION ये किसके द्वारा होता है? इसका सही आंसर होगा ऑफसेट द्वारा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑफसेट द्वारा। मतलब क्या, अलैंगिक प्रजनन में का दो विधि होता है, सॉरी अलैंगिक बोले, वेजिटेटिव REPRODUCTION की दो विधि होती है, एक नेचुरल वेजिटेटिव REPRODUCTION, एक आर्टिफिशियल वेजिटेटिव REPRODUCTION. जब हम लोग नेचुरल वेजिटेटिव REPRODUCTION पढ़ेंगे उसकी भी अलग-अलग विधियां होती है, उस विधि में हम लोग ऑफसेट के बारे में जानेंगे। इसका जो आपका पिस्टिया में कायिक प्रबंधन किसके द्वारा होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑफसेट द्वारा होगा, यानी 57 का सही आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। हम देख रहे हैं 58 कह रहा है घरेलू मक्खी में, जैसे हमारे घर में जो मक्खियां उड़ती रहती है या फिर दुकान में आप देखते होंगे बहुत सारी मिठाइयों पर मक्खी जो मंडराती रहती है, उसमें गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है, तो इसको याद रखना, उसमें गुणसूत्र की संख्या होती है 12। याद रखिएगा मक्खी में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है, 12 होता है। आपको थ्योरी में के दौरान लगभग 20 जीवों का जो प्रमुख है, जो कि आपको 12 क्लास में भी और नीट के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, उसके क्रोमोसोम की संख्या मैं आपको एक लिस्ट दे दूंगा। तो फिलहाल याद रखिएगा घरेलू मक्खी में गुणसूत्र की संख्या कितनी हो जाती है, आंसर हो जाएगा 12। 59 सवाल है, निम्नलिखित में से किस प्राणी में ओवो वीवीपैटरी होता है? ओवो वीवीपैटरी होता है। ओवो वीवीपैटरी का मतलब होता है अंडा देता है। क्या देता है? अंडा देता है। तो इसमें अंडा देने वाला जो आपका प्राणी है का जो सही आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा रेटल सर्प। याद रखिएगा कि ओवो वीवीपैटरी प्राणी मतलब इसमें से कौन सा होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेटल सर्प। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका रेटल सर्प। देखिए आप लास्ट सवाल है आज के लिए, चूंकि एक दिन में मैं आपको लगभग 30 प्रश्न ही डिस्कस कराता हूं। करा कि पार्थोनोजेनेसिस पाया जाता है, पार्थोनोजेनेसिस पाया जाता है, यानी पार्थोनोजेनेसिस यानी एक प्रकार की ये प्रजनन की प्रक्रिया है, ये किसमें पाया जाता है? तो पार्थोजेनेसिस जो है आपको याद रखिएगा, ये मतलब इस प्रकार की जो प्रजनन की प्रक्रिया है वो आपको पाया जाता है एस्पोरोसिस्ट एवं रेडिया लार्वा में। स्पोरोसिस्ट एवं रेडिया लार्वा में किसमें पाया जाता है? ऑप्शन नंबर डी आंसर क्या हो जाएगा, स्पोरोसिस्ट एवं रेडिया लार्वा में, यानी 60 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और इस प्रकार आपका जो ये पार्ट 2 वीडियो था जीवों में जनन, वो एक खत्म होता है।
आप सबको सूचना दे दें कि मैं सुबह सुबह इस चैप्टर से संदर्भित यानी जीवों में जनन के बारे में आपके क्लास में इसका थ्योरी अध्ययन करा रहे हैं और आप लोगों को जो ये मटेरियल्स दिया गया है उसको स्वयं से याद ना करके अगर एक बार हमारे साथ जुड़ करके डिस्कशन कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपको ये ऑब्जेक्टिव लंबे समय तक याद रहेगा। और आप सबको इस बात का तो ज्ञात ही होगा कि हम लोग ट्वेल्व बायोलॉजी 2024-25 का जो सत्र है उसके लिए सुबह क्लास दे रहे हैं। आपका जो बेस्ट टाइम है वो सात से आठ है, आठ से नौ है और नौ से दस है। आप जो भी आपके अगल बगल में छात्र हैं जो कि खगड़िया में रह कर के बायोलॉजी का तैयारी करना चाहते हैं उन्हें आप सूचना दे दें और सुबह क्लास में वो अपनी उपस्थिति दर्ज करा लें। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि हम लोग नीट टारगेट बैच जो कि 2024-25 के लिए होगा, इसके लिए मैंने शाम में समय दिया है, यानी आपको चार बजे से सात बजे यानी तीन घंटे का क्लास अभी फ़िलहाल चल रहा है। और धीरे धीरे इस क्लास की जो समय सीमा होगी उसको बढ़ाया जाएगा और कुछ ऑब्जेक्टिव डिस्कशन और सेल्फ स्टडी पर भी हम लोग ध्यान देंगे। तो अगर कोई व्यक्ति नीट का भी तैयारी करते हैं तो टारगेट बैच हमारे संस्थान में शुरू है। अलग अलग व्यक्ति के द्वारा, अलग अलग शिक्षकों के द्वारा एक टीम बनाई गई है, उसके माध्यम से मैं आपको नीट की तैयारी कराता हूँ। तो आप हमारे इस मुहिम में जुड़ें और खगड़िया जैसे छोटे शहर से भी अगर नीट की तैयारी हो और नीट में बच्चे हंड्रेड परसेंट सफल हो तो ये हमारे लिए गर्व की बात होगी। और ये बातें तभी पूरी हो सकती है जब आप अपने दिमाग में इस बात को हटा कर चलेंगे कि खगड़िया में नीट नहीं हो सकता। खगड़िया में भी नीट हो सकता है, बस इसके लिए आपके अंदर एक संकल्प होनी चाहिए और शिक्षक में भी एक जुनून होना चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ अगर मिल जाए तो खगड़िया क्या छोटे से छोटे शहर में भी नीट हो सकती है। उदाहरण के तौर पर मैं बता दूं कि पूरे भारत में सबसे ज़्यादा हाईटेक सिटी कोटा ही नहीं है, लेकिन कोटा में नीट की, नीट के लिए सबसे अधिक बैचेज होते हैं और बहुत सारे बच्चे वहाँ से सफल होते हैं। जबकि हमारे देश में दिल्ली है, मुंबई है, उससे बड़ा शहर हमारा पटना भी है, लेकिन अधिकांश बच्चे कोटा से ही नीट के लिए सफल होते हैं, इंजीनियरिंग के लिए सफल होते हैं। क्यों? क्योंकि कोटा में भी किसी शिक्षक के पास जुनून आया होगा और उन्होंने उस जुनून के साथ साथ बच्चों के जुनून को मैच कराया और आज कोटा जो है ना हमारे पूरे भारत का सबसे बड़ा एजुकेशनल पॉइंट है। तो इस चीज़ को दिमाग में से आपको हटा कर ही चलना है कि खगड़िया में नीट नहीं हो सकती। आप में जज्बा होना चाहिए और हमारे जो टीम है उनमें भी मेहनत करने की क्षमता होनी चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ मिलता है तो निश्चित रूप से हम लोग यहाँ भी नीट की तैयारी कर सकते हैं। आप सबों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना विशेष ख्याल रखिए। मैं फिर से आपसे अगले वीडियो में मिलूंगा जिसमें हम आपको इकसठ से लेकर के नब्बे तक ऑब्जेक्टिव डिस्कशन करूंगा। तब तक अपना आप विशेष ख्याल रखिए। जय हिंद।